राजधानी की चौमूं नगरपालिका में आयोजित हुई बजट बैठक हंगामेदार रही। नगरपालिका चेयरमैन अर्चना कुमावत की अध्यक्षता में आयोजित हुई बैठक में पेयजल समस्या को लेकर पार्षदों ने हंगामा खड़ा कर दिया और नगरपालिका ईओ से जलदाय विभाग के एईएन को बुलाने की मांग की और जब एईएन बैठक में पहुंचे तो पार्षदों ने जमकर खरी खोटी सुनाई। इधर congress पार्षद फिरोज नागौरी ने भी एईएन दशरथ राम पर वो गरज पड़े। वहीं विधायक रामलाल शर्मा ने भी एईएन को जमकर फटकार लगाई। इधर bjp पार्षदों ने भी शहर में बन रही सीसी सड़कों की शिकायत को लेकर जमकर हल्ला बोला। इस दौरान पार्षदों ने कहा कि जब शहर में बन रही सड़कों से आम जन को कोई शिकायत नहीं है तो फिर बेवजह शिकायत करने वालों के खिलाफ नगरपालिका के अधिकारी थाने में शिकायत दर्ज क्यों नहीं कराते। वहीं नगरपालिका ईओ शुभम गुप्ता ने बताया कि विभिन्न विकास कार्यों के 79 करोड़ के बजट का अनुमोदन किया गया है।
नगरपालिका में 2020 और 21 के बजट के अनुमोदन के लिए मीटिंग बुलाई गई थी। हंगामा इसलिए हुआ कि चौमूं में जल आपूर्ति की समस्या बिल्कुल खतरनाक बनी हुई है और जो आईएन है यहाँ पे, आईएन साहब पार्षदों को ये कहते हैं कि साहब मैं नगरपालिका के अंडर में नहीं आता हूँ, आपकी समस्या नहीं सुनूंगा। तो पार्षदों की मांग थी जब आप समस्या सुनते ही नहीं हो तो फिर यहाँ बैठने से मतलब क्या है। आने वाली भीषण गर्मी को देखते हुए आज सर्दी में पानी की इतनी बड़ी समस्या है तो गर्मी में तो इससे भी ज़्यादा समस्या होगी और आप हमारी सुनते नहीं हो, आप कहते हो मैं उसके अंडर में आता नहीं हूँ। तो आज पार्षदों की मांग थी कि साहब सक्षम अधिकारी को यहाँ बुलाया जाए और जो सक्षम नहीं है उसको मीटिंग से बाहर निकाला जाए। इसको लेकर bjp और congress के पार्षदों ने मिलकर संयुक्त रूप से आईएन साहब से इसकी मांग की गई, ये साहब मांग की गई कि सक्षम अधिकारी को बुलाया जाए और आईएन साहब को बाहर निकाला जाए।
ये जो बोर्ड बैठक है वह एक तरीके से बजट के अनुमोदन के लिए बुलाई गई थी कि जो बजट 2020-21 का आने वाला है उसके अनुमोदन के लिए, लेकिन इसके साथ में विकास कार्यों का कुछ लिया है। कुछ पार्षदों की नाराजगी थी कि साहब हमारे यहाँ कार्य स्वीकृत हो गए, कुछ काम चालू भी हो गया लेकिन उस काम को पूर्ण नहीं किया गया, तो उनकी नाराजगी भी वाजिब थी। आने वाले समय में गर्मी की मौसम आ रहा है और इसमें पानी की किल्लत रहेगी, तो इन पार्षदों का कहना भी वाजिब है कि जो आने वाले समय में गंभीर समस्या है उसकी हम आज ही से चिंता करके उसका समाधान करें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो पेयजल की समस्या के लिए भी 7 दिन के लिए ये ने आश्वस्त किया है कि हम 7 दिन के अंदर जो मिलान बाकी है उनको कर देंगे।
अयन साहब तो बगले झाँक रहे थे
अब जो भी है उनको कह दिया, आपके रहने की इच्छा है, काम करने की इच्छा है तो आप रहो, नहीं तो अन्यथा विभाग को लिख के दे दो मेरे काम करने की इच्छा नहीं है, यहाँ रहना है तो काम तो करना ही पड़ेगा ना।
कि नाराज किया है उन्होंने नगर पालिका से।
और अगर वो ये कहे कि साहब मेरे को तो सिर्फ टेक्निकल सपोर्ट के लिए रख रखा है, तो टेक्निकल सपोर्ट सिर्फ कागजों तक ही सीमित नहीं है। टेक्निकल सपोर्ट आपको नीचे ज़मीन के ऊपर जाके भी देखना पड़ेगा कि जो ठेकेदार काम कर रहा है वो तकनीकी दृष्टि।